हेलो दोस्तों, welcome to Payos career catalyst series.
Payos. Learn the smarter way.
हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें क्वेश्चन पूछा है, sir if our pumps are in series then first pump suction velocity criteria will be 0.5 to 1 metre per second and discharge criteria will be 1.5 to 2 metre per second. So for second pump suction criteria will be 1.5 to 2 metre per second और 0.5 to 1 metre per second. देखो उनको कहना क्या है, इसके लिए उन्होंने एक डायग्राम भी हमें बताया है। देखो वो क्या बोल रहे हैं, हमारे पास दो पंप है, वो सीरीज में कनेक्टेड है। सीरीज में कनेक्टेड है मतलब क्या है, एक पंप का डिस्चार्ज दूसरे पंप का सक्शन है। ओके, अब पहले पंप के लिए जो सक्शन लाइन का velocity criteria हम कंसिडर करते हैं वो है 0.5 टू 1 मीटर पर सेकेंड, और इस पंप के लिए जो डिस्चार्ज का वेलोसिटी हम कंसिडर करते हैं वो है 1.5 टू 2 मीटर पर सेकेंड। लेकिन ये जो दूसरा पंप है ना, उसका सक्शन क्या है, यही लाइन है। तो अगर आप यहाँ पे 1.5 टू 2 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी कंसिडर करोगे वो डायमीटर कम आएगा। लेकिन अगर आपको 0.5 टू 1 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी कंसिडर करना है तो ये डायमीटर बढ़ जाएगा। तो आपको ये जो बीच वाला पाइप है उसका डायमीटर क्या कंसिडर करना है, उसके लिए क्या velocity criteria कंसिडर करना है, ये उनका कहना है। क्लियर है? ओके, अब देखो इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। देखो जो सक्शन लाइन है ना, वहाँ पे हम velocity criteria 0.5 to 1 metre per second ऐसा क्यों कंसिडर करते हैं। देखो ये थोड़ा सा कम वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी हम कम इसलिए मेंटेन करते हैं क्योंकि जैसे वेलोसिटी कम होगा उस हिसाब से डायमीटर बढ़ेगा, और जैसे जैसे वेलोसिटी कम होगा वैसे वैसे डेल्टा पी भी कम होगा। क्लियर है? अब प्रेशर ड्रॉप अगर कम होता है तो इस सक्शन लाइन में आपके लॉसेस कम हो जाएंगे, जिसके कारण यहाँ पे आपको NPSH जो चाहिए वो अचीव करने के लिए प्रेशर ड्रॉप कम होगा तो कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। समझ रहे हो? अगर यहाँ पे प्रेशर ड्रॉप ज़्यादा होता है, मतलब अगर आप NPSH के लिए cavitation का जो कर्व था वो अगर आप देखते हो तो वो कैसा था, मान लो ये वेपर प्रेशर है और अगर उस जो भी हमारा सक्शन लाइन है उसका प्रेशर कम होते होते वेपर लाइन के नीचे जाता है और फिर बढ़ने लगता है, तो यहाँ पे cavitation होता है। देखो यहाँ पे प्रेशर है और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे पंप रहेगा, ये आपका सक्शन लाइन है और ये डिस्चार्ज लाइन है। देखो सक्शन लाइन में यहाँ पे आपका टैंक रहेगा, जिसके कारण यहाँ पे मैक्सिमम प्रेशर है जो कि स्टैटिक हेड की वजह से आएगा।
और धीरे धीरे जैसे जैसे लाइन में आगे बढ़ेगा वैसे वैसे लाइन के लॉसेस होंगे और ये प्रेशर कम हो जाएगा। अब अगर प्रेशर जो भी वेपर प्रेशर है उसके नीचे चला गया तो यहाँ पे फ्लैशिंग हो जाएगा, समझ रहे हो। और फ्लैशिंग होने के बाद अगर फिर से प्रेशर बढ़ना है, बढ़ता है, मतलब इस पंप में अगर इम्पेलर घूमने लगता है तो प्रेशर बढ़ेगा, तो प्रेशर बढ़ने की वजह से ये जो लिक्विड है उसका भी प्रेशर बढ़ेगा और जिसके कारण आपको cavitation देखने को मिलेगा, समझ रहे हो। यहाँ पे अगर लाइन का डायमीटर ज़्यादा है तो क्या होगा, ये जो भी आपका प्रेशर ड्रॉप होगा वो कम होगा और आपका लाइन ऐसे आ जाएगा, समझ रहे हो। अब ये जो भी कर्व आपका नीचे आया है वो वेपर लाइन के नीचे नहीं गया है, जिसके कारण यहाँ पे फ्लैशिंग नहीं होगा, और अगर फ्लैशिंग नहीं होगा तो cavitation भी नहीं होगा, समझ रहे हो। इसलिए हमें ये जो भी लाइन है उसमें लॉसेस मिनिमम रखने हैं, क्लियर है। इसलिए हम डायमीटर बढ़ाते हैं जिसके कारण वेलोसिटी कम होगा और वेलोसिटी कम होने के कारण प्रेशर ड्रॉप कम होगा। ओके, अब अगर आप पंप के डिस्चार्ज के केस में देखते हो, जो भी आपका पंप है उसने ऑलरेडी प्रेशर बढ़ाया है, इसका मतलब अगर आप ये वेपर प्रेशर लाइन कंसिडर करते हो, उसके बाद ये आपका जो लाइन था ये था, अगर पंप के डिस्चार्ज में आप कंसिडर करोगे तो आपका प्रेशर कहीं यहाँ पे आ जाएगा, समझ रहे हो। अगर उसमें प्रेशर ड्रॉप हो भी जाता है तो उतना नहीं होगा जो कि आप जो आपका वेपर प्रेशर का लाइन है वहाँ तक जाओ या फिर उसके नीचे जाओ। इसीलिए अगर इस लाइन में कुछ लॉसेस ज़्यादा भी हो जाते हैं तो हमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। इसीलिए हम यहाँ पे जो आपका 1.5 टू 2 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी है वही हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे। अब आप बोलोगे ठीक है, यहाँ पे प्रेशर ड्रॉप होता है तो कोई हमें प्रॉब्लम नहीं है, तो हम एक काम करते हैं और ज़्यादा वेलोसिटी कंसिडर करते हैं 3 मीटर पर सेकेंड। अगर आप 3 मीटर पर सेकेंड कंसिडर करते हो तो उससे इम्पैक्ट क्या आएगा? देखो, करने के लिए आप 3 मीटर पर सेकेंड भी कर सकते हो, लेकिन उसका इम्पैक्ट समझ लो। इम्पैक्ट क्या आएगा, यहाँ पे आपका प्रेशर ड्रॉप ज़्यादा होगा और जितना प्रेशर ड्रॉप यहाँ पे ज़्यादा होगा उससे cavitation नहीं होगा, लेकिन ये जो आपका पहला पंप है उसको उतना ज़्यादा हेड डेवलप करना पड़ेगा, समझ रहे हो। अगर हेड ज़्यादा डेवलप करना पड़ रहा है तो उसका पावर कंजम्पशन बढ़ेगा और पावर कंजम्पशन बढ़ेगा तो आपका ऑपरेटिंग कॉस्ट बढ़ेगा, समझ रहे हो। इसीलिए यहाँ पे आपको ऑप्टिमम लाइन साइज सिलेक्ट करना है और वो आप 1.5 टू 2 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी से कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, समझ रहे हो। और इस पंप के डिस्चार्ज में भी आपको सेम वेलोसिटी कंसिडर करने 1.5 टू 2 मीटर पर सेकेंड, क्लियर है? ओके, मुझे लगता है ये जो भी क्वेश्चन था उसका आंसर मैंने एकदम डिटेल में आपको समझाया है। अगर आपको ऐसा कुछ भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ लो, हम उसके बारे में एकदम डिटेल में वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। चलो, thank you, all the best.
Payos Learn the smarter way.